नमस्कार, 10 मिनट Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम पेड़ा बनाएँगे, स्वीट डिश, वो भी ना गैस जलानी पड़ेगी ना चाशनी बनानी पड़ेगी, सिर्फ दो चीजों से। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट्स में लिख के बताइए कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। तो पेड़ा बनाने के लिए हमने लिया है दो चम्मच पाउडर शुगर। आप तगार भी ले सकते हैं, बूरा भी ले सकते हैं। एक बाउल मावा, ये मैंने घर पे ही बनाया है। अगर आपको भी मावा बनाना हो तो आप हमारे लिंक पे जाके देख सकते हैं। मैंने ऐसी विधि बताई है कि आपके घर के दूसरे काम भी होते रहेंगे और मावा बन जाएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा। और तीसरी चीज है ये बारीक कटे हुए पिस्ता, थोड़े से इलायची के दाने और थोड़ी सी चिरौंजी। अगर सबसे इजी कोई रेसिपी है स्वीट में तो वो है पेड़ा बनाना। तो आइए अब हम पेड़ा बनाना शुरू करते हैं। हमने एक बाउल लिया है और इसमें ये मावा डालेंगे, पाउडर शुगर दो चम्मच। अब इन दो, दोनों चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे, थोड़ा टाइट करके ऐसे करके मिक्स करेंगे जो ये सॉफ्ट हो जाएगा। देखिए आप, शुगर आप डालना चाहें जितनी उतनी डाल सकते हैं, लेकिन एक बाउल खोया में आधा बाउल से ज्यादा शुगर नहीं डालनी चाहिए, क्योंकि फिर शुगर का ही टेस्ट आता है, मावा का नहीं आता है। जब आप शुगर मिलाएँ तो ठंडा मावा ही लें, अगर आपने गर्म में मिला दी तो ये बह जाएगा, फिर आपके पेड़े नहीं बनेंगे। अब हम पेड़े बनाना शुरू करते हैं। हम इसको बिल्कुल आटे के डो की तरह से तैयार कर लेंगे। जैसे डो तैयार करते हैं ना, इससे ये बहुत सॉफ्ट हो जाएगा। अब इसको हाथ से ऐसे कर लेंगे और इसकी ऐसे करके एक लंबा सा बना लेंगे और एक एक करके इस तरह से पेड़े काट लेंगे। अब हम सारे पेड़े इस तरह से ये लेके और इसको ऐसे ऐसे करके यूं करके ऐसे थोड़ा सा ये ऐसे करके बना के रख लेंगे। आप हाथ से भी ऐसे कर सकते हैं गोल इनको। देखिए पेड़े तैयार हो गए हैं। आप चाहें तो ऐसे भी पेड़े रख सकते हैं, ये भी रेडी हैं। इन पे थोड़ी सी गार्निशिंग करेंगे।
गार्निशिंग करने से पहले हम इस पे डिज़ाइन बनाएँगे। आपके पास कोई ढक्कन या कुछ भी हो, बीच में हल्का सा इसको प्रेस करें। इससे ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर बन जाएगी। कोई ढक्कन, कोई भी चीज़ हो, ऐसे प्रेस करके सब डिज़ाइन बना लेंगे। देखिए, इस गिलास के नीचे से हमने डिज़ाइन बना दी, कितनी ब्यूटीफुल बनी है। और ये पेड़े थोड़े थोड़े फट भी जाते हैं, तब भी बहुत सुंदर लगते हैं। अब हम इसके ऊपर करेंगे गार्निशिंग। गार्निशिंग के लिए दो तीन पिस्ता रखेंगे, एक चिरौंजी रखेंगे और दो चार दाने इलायची के रखेंगे। ये गार्निशिंग हो गई। ऐसे ही हम सारे पेड़ों की गार्निशिंग करेंगे। पेड़ों की गार्निशिंग हो गई है। अब हम इसे छोटी प्लेट में सर्व करते हैं। मैंने आपको पेड़े बनाने का बहुत ही इजी तरीका बताया। ना कोई गैस, ना कोई चाशनी, बहुत ही आराम से, तसल्ली से बैठ के पेड़े बन जाते हैं पाँच मिनट के अंदर। तो बनाइए, खाइए और खिलाइए और कमेंट्स में लिख के बताइए कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी मिली, कैसी लगी। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखना। Bye bye.